हे फ्रेंड्स, वेलकम. कैसे हैं आप सब? आई होप फ्रेंड्स आप सभी स्वस्थ होंगे और अपना अपना ख्याल रख रहे होंगे। आज की रीडिंग में फ्रेंड्स हम चेक कर रहे हैं आपके पार्टनर्स की करंट फीलिंग्स क्या है आपको लेकर, उनका नेक्स्ट मूव क्या होगा, कब तक होगा, एंड मीनवाइल आप लोगों के लिए क्या guidance है। Reading friends timeless, general and collective है, तो सभी जेंडर, सभी रिलीजियन, सभी कास्ट के लोग इस रीडिंग को ओपनली, ओपन माइंड के साथ चेक कर सकते हैं। फ्रेंड्स मेरा गला थोड़ा सा ब्लॉक है तो प्लीज़ थोड़ा सा वॉइस को मैनेज कर लेना। हम चेक कर रहे हैं मेरे प्यारे प्यारे व्यूअर्स की, व्यूअर्स के पार्टनर्स की करंट energies. प्लीज़ यूनिवर्स बताएं मेरे प्यारे प्यारे व्यूअर्स के पार्टनर्स की पर्सनल energies क्या हैं। Five of pentacles, three of pentacles and five of swords. इनकी पर्सनल लाइफ की अगर मैं बात करूँ ना तो टोटली डिस्टर्ब है। यस, आसपास के मेंबर्स, ये फैमिली मेंबर्स हो सकते हैं, रिलेटिव्स हो सकते हैं, सिबलिंग्स हो सकते हैं, इनकी उनसे बिल्कुल नहीं बन रही। इनके कलीग्स हो सकते हैं जिनके साथ इनके डेली आर्ग्यूमेंट्स चल रहे हैं, कंपटीशन चल रहे हैं, पॉलिटिक्स बहुत चल रहा है इनके बीच और इनके आसपास के लोगों के बीच में। ये उन्हें देखकर खुश नहीं है, वो इन्हें देखकर खुश नहीं है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर energies कुछ ऐसी हैं कि ये पर्सन के आसपास के लोगों के साथ जो कनेक्शन है वो टोटली ख़राब हो रहा है। काफ़ी ज़्यादा इनके रिश्तों में, इनके वर्क प्लेस में, इनके फ्रेंड्स के साथ, मतलब आसपास ना इन्होंने सारे कार्मिक, कार्मिक अकाउंट्स ओपन कर रखे हैं। इनके आसपास के लोग इनसे जेलसी कर रहे हैं, इनके साथ पॉलिटिक्स रच रहे हैं। एंड ये भी लग रहा है कि आपके पार्टनर्स इन दिनों काफ़ी ज़्यादा फाइनेंशियली डिस्टर्ब और लो फील कर रहे हैं। इन्हें ऐसा लगता है कि मेरी लाइफ जो है पूरी अंधकारमय हो गई है, सारी ज़िंदगी में सिर्फ और सिर्फ अंधेरा है, रोशनी सिर्फ डिवाइन के पास है और वहाँ ये जाना नहीं चाह रहे। मतलब ऐसा नहीं है कि ये नास्तिक है, बट आप लोग हो सकता है सोल जर्नी का पार्ट हो एंड ये पर्सन स्पिरिचुअल जर्नी नहीं, स्पिरिचुअल जर्नी में स्पिरिचुअल वर्क नहीं कर पा रहे हैं। हालांकि ऐसी energies तो है कि ये अपनी क्रिएटिविटी पे वर्क कर रहे हैं, किसी तरह की कोई guidance ले रहे हैं, अ, अपने फाइनेंसेस को लेकर, अपने करियर को लेकर, आप दोनों के रिलेशनशिप को लेकर।
लेकिन स्टिल बहुत ज़्यादा ये पर्सन डिसिप्लिन्ड या फिर अगर मैं बात करूँ अवेयर और अवेकन्ड मोड में नहीं आ पा रहे। आज भी इस पर्सन के अंदर ईगो है, जेलेसी है। कहते हैं ना रस्सी जल गई पर बल नहीं गए, वो हाल है इनका कि डिवाइन ने अच्छे से इन्हें सुधारने के लिए सब कुछ अप्लाई कर दिया, लेकिन इनके अंदर अहंकार आज भी है, मैनिपुलेटिव ये आज भी है, जेलसी इनके अंदर आज भी काफ़ी ज़्यादा है। Five fourteen twenty three, three twelve twenty one thirty, ये नंबर, ये डेट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जोडियक्स की बात करूं, Taurus, Virgo, Capricorn, Gemini, Libra, Aquarius की energies बहुत प्रोमिनेंट है। प्लीज़ यूनिवर्स बताएं मेरे ब्यूटीफुल से व्यूअर्स के पार्टनर्स की फीलिंग्स उनके लिए क्या है। वाओ, जहां ये पर्सन दीन दुनिया समाज सोसाइटी सबसे परेशान है, वहीं ये पर्सन आपकी तरफ एक स्ट्रॉन्ग अटैचमेंट और अट्रैक्शन फील कर रहे हैं। इनका मन कर रहा है तुरंत आकर आपसे मिलें। आपकी तरफ काफ़ी सेक्सुअल energies इनकी आ रही हैं। टू ऑफ पेंटिकल्स है एंड बॉटम में है हमारा टेन ऑफ वैंड्स। मैं स्ट्रांगली ये भी फील कर पा रही हूँ कि आप में से बहुत सारे लोग नो कांटेक्ट में हैं या फिर लेस कांटेक्ट में हैं और ख़त्म इस रिश्ते को इन्होंने ही किया था। इनकी लापरवाहियों ने, इनके मिसबिहेव ने, और आज ये पर्सन ओवरबर्डन्ड एंड ओवर स्ट्रेस्ड है। कुछ लोगों के साथ मैं ये फील कर पा रही हूँ कि आप इस पर्सन के साथ मैरिड हैं और अब इस पर्सन से घर गृहस्थी का बोझ अकेले नहीं संभाला जा रहा, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ अकेले नहीं उठाई जा रही और ये पर्सन आपके साथ रिकन्सिलिएशन चाह रहे हैं। मैं स्ट्रांगली फ्रेंड्स ये भी फील कर पा रही हूँ कि जितना ये पर्सन खुद में चतुर बनने की कोशिश कर रहे हैं ना, उतना ही ये पर्सन अपनी ज़िंदगी में फंस चुके हैं। ना इनकी हेल्थ अच्छी चल रही है, ना इनकी वेल्थ अच्छी चल रही है, ना इनकी आसपास के लोगों के साथ कंपैटिबिलिटी अच्छी बन रही है। यहाँ पर फ्रेंड्स एरीज, लियो, सैज की energies भी आ चुकी है। Two eleven twenty nine twenty, one nineteen twenty eight ten, ये नंबर, ये डेट्स भी काफ़ी इंपॉर्टेंट एंड प्रोमिनेंट हो सकते हैं।
अब ये पर्सन ना आपके और अपने रिश्ते के बीच में बैलेंस चाहते हैं, आपके साथ रिकंसीलिएशन चाहते हैं, लेकिन इन्हें खुद से ये रियलाइज हो रहा है कि जो रायता इन्होंने फैलाया है ना, उसे समेटना इनके बस की भी बात नहीं है। Literally I am strongly feeling it. And हो भी सकता है कि ये पर्सन आपको क्वाइट कॉल और messages कर रहे हो, आपको मनाने की कोशिश कर रहे हो, आपके घर वालों से बात कर रहे हो, या अपनी फैमिली को आपके अकॉर्डिंग मनाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन कहीं से भी रिजल्ट इन्हें अच्छे नहीं मिल रहे हैं। प्लीज़ यूनिवर्स बताएँ मेरे व्यूअर्स के लिए इनका नेक्स्ट एक्शन क्या होगा, कब तक होगा। फ्रेंड्स, अगर ये रीडिंग आपसे रेजोनेट कर रही है, आपको पसंद आ रही है, तो please do like, share and comment. ज़्यादा क्लैरिटी के लिए फ्रेंड्स आप लोग पर्सनल रीडिंग्स बुक करा सकते हैं, जिसकी डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। चैरियट, ऐसा लग रहा है बड़ी जल्दी आने वाले हैं ये आपके पास, अप्रोच करने वाले हैं आपको फिजिकली। यहाँ पर कॉल और मैसेज की एनर्जी नहीं है, डायरेक्ट एनर्जी है रिकंसीलिएशन और रीयूनियन की, बैलेंस की, ग्रोथ की, मतलब मेजर एक्शन होगा इस कनेक्शन को लेकर। अब सेवन सिक्सटीन ट्वेंटी फाइव नंबर और डेट्स कुछ लोगों के लिए काफ़ी प्रोमिनेंट हो सकती हैं। जस्टिस मिलने वाला है इस कनेक्शन में आपको, जो आप डिजर्व करते थे फाइनली फ्रेंड्स आप लोगों को मिलेगा, आपके साथ न्याय होगा। ठीक है, बहुत ही सॉलिड energies आ रही हैं, स्ट्रॉन्ग energies आ रही हैं। अब हम चेक कर लेते हैं मीनवाइल मेरे व्यूअर्स के लिए क्या guidance है। प्लीज यूनिवर्स बताएँ मीनवाइल मेरे व्यूअर्स के लिए क्या guidance है। फर्स्ट कार्ड है हमारा goat, act from your innate wisdom. Second message है हमारा बी, ये आपके स्पिरिट गाइड, स्पिरिट एनिमल्स हो सकते हैं। ठीक है, spread heart healing with joy. Parrot, listen intently to understand. Divine यहाँ तीनों ही messages में सेम ही बात कर रही है कि आपको अपने हार्ट चक्रा को हील करने की नीड है, जो भी आपके पर्सन आपसे कहें उसको ध्यान से और शांति से सुनने की नीड है, समझने की नीड है। कुछ चीज़ों को दिल से भी एक्सेप्ट करो। अगर लगता है, अगर आपके दिल को लगता है कि यस इस बार आपके पर्सन में सच में चेंजेस आए हैं, तो दिमाग ज़्यादा मत लगाओ, उन चीज़ों को समझने की कोशिश करो। Butterfly, be ready to transform with wisdom. इस बार आपको एक्शन वाइजली लेना है, अच्छे से सुनकर लेना है, अच्छे से समझ कर लेना है। Turtle, be joyful and trusting. ठीक है, thank you so much friends, thank you so much for watching. May God bless you, take care.